वैसे तो पंद्रह हज़ार में इतने तगड़े डिसेंट लेवल के स्मार्टफोन्स मिलते हैं ना, और इतने अच्छे अच्छे होते हैं, लेकिन वो सभी के सभी जो होते हैं किसी न किसी चीज़ में स्पेशलाइज्ड होते हैं, मतलब कि एक चीज़ में उनकी उनके पास काफ़ी अच्छी डिग्री होती है एक चीज़ की। इसलिए हमें यहाँ पर जो है अलग अलग कैटेगरी के स्मार्टफोन देखने को मिल जाते हैं। कोई बेस्ट इन कैमरा स्मार्टफोन्स हैं, कोई बेस्ट फॉर गेमिंग है, कोई ऑलराउंडर स्मार्टफोन मिल रहे हैं, कोई कंप्लीट पैकेज वाले हैं। तो आज की इसी सीरीज़ में हम बात करने वाले हैं गेमिंग स्मार्टफोन्स। ये जो गेमिंग स्मार्टफोन्स होते हैं ना दोस्तों, ये स्मार्टफोन्स वो स्मार्टफोन्स होते हैं जिनके अंदर आप लोग प्रो लेवल की प्रो गेमिंग कर सकते हो। देखो इस लेवल पर यानी कि पंद्रह हज़ार के बजट रेंज के ऊपर तुम्हें मतलब ऐसा कोई खास तगड़ा पंद्रह हज़ार के अंदर कोई ऐसा मतलब ना नेक्स्ट लेवल फ्लैगशिप लेवल का स्मार्टफोन तुम्हें नहीं देखने को मिलने वाला जिसके अंदर तुम तगड़ी तगड़ी गेमिंग कर पाओ। लेकिन हाँ, कुछ ऐसे स्मार्टफोन्स हैं जिनको मैंने काफ़ी ज़्यादा रिसर्च करा है, कुछ देखे हैं, यूज़ करे हैं, तो उनके हिसाब से मैं आपको आज की इस वीडियो में स्मार्टफोन रिकमेंड करूँगा। तो यहाँ पर तुम्हें एक अच्छा खासा रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगा, तगड़ा पावरफुल प्रोसेसर मिल जाएगा, जिसमें तुम मतलब कि लाइट से मीडियम लेवल की गेमिंग कर पाओगे, जिसमें मतलब तुम अपने फ्री फायर खेलोगे, free fire max, PUBG, BGMI, ये सारे गेम्स को बड़े ही आराम से चला पाओगे। और सारे के सारे स्मार्टफोन्स जो है पंद्रह हज़ार में रहने वाले हैं। तो पंद्रह हज़ार में नंबर फाइव पर जो स्मार्टफोन आता है वो है रेडमी ट्वेल्व फाइव जी, क्योंकि इसके अंदर देखो एंड्रॉइड वर्जन थर्टीन के साथ क्वालकॉम स्नैपड्रैगन फोर जेन टू का प्रोसेसर है, तो एक मीडियम लेवल की गेमिंग तुम इसके अंदर बड़े आराम से कर सकते हो। Six point seven nine inches की एक I P S L C D है, नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देती है, गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन है। डिस्प्ले के मामले में थोड़ा सा तुम्हें लगता सकता है कि नहीं, थोड़ा सा मतलब कि कम है ये स्मार्टफोन, लेकिन प्रोसेसर जो है इसका उस कमी को पूरी कर देता है। कैमरा सेटअप काफ़ी अच्छा है, पचास मेगापिक्सल का वाइड एंगल, दो मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा है, आठ मेगापिक्सल का फ्रंट में लोगों ने एक वाइड एंगल लेंस दे रखा है, और बैटरी भी काफ़ी सही दे रखी है, मतलब पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, काफ़ी लंबी चलती है, अठारह वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ है, एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज है, एक टी बी तक एक्सपेंडेबल है, डस्ट रेजिस्टेंट वाटर रेजिस्टेंस भी देखने को तुम्हें मिल जाएगा। फ्लिपकार्ट पर करंटली तेरह हज़ार समथिंग रुपीज़ में तुम्हें देखने को मिल जाएगा। और बैक में यहाँ पर तुम्हें एक प्रीमियम ग्लास बैक देखने को मिलेगा। प्राइमरी कैमरास डे लाइट में काफ़ी फाइन डिस्प्ले का मतलब जितने मतलब होते हैं ना फोटोग्राफ्स में डिटेल्स, उन्हें काफ़ी अच्छे तरीके से कैप्चर करते हैं। परफॉर्मेंस काफ़ी तगड़ी देता है ये स्मार्टफोन गेमिंग के मामले में भी, और बैटरी लाइफ काफ़ी अच्छी है, जल्दी इसका ड्रॉप देखने को नहीं मिलता मेरे को अच्छा, अच्छा खासा। बाकी पोर्ट्रेट मोड जो है कैमराज में उसमें थोड़ी सी इंप्रूवमेंट चाहिए, पर खैर तुम गेमिंग के लिए खरीद रहे हो तो मतलब मतलब नहीं, मतलब कैमरा की तरफ इतना फोकस नहीं करना, ठीक है। फास्ट चार्जिंग होती तो अच्छा होता, मतलब फास्ट चार्जिंग थोड़ी सी और अच्छी हो सकती तो ठीक था। ब्लोटवेयर काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलते हैं। काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है इस प्राइस पॉइंट के ऊपर Redmi twelve five G. But overall तुम गेमिंग के लिए लेना चाहो तो मैंने इसके कई सारी कंप्लेंट्स आई हैं कि ये काफ़ी ज़्यादा लैग करता है स्मार्टफोन। तो अभी इसका फोर जी वेरिएंट तो यूज़ करा है मैंने, वो तो बीच बीच में मैंने देखा है कि लैग करता है, लेकिन जो फाइव जी वाला वेरिएंट है इसमें प्रोसेसर के हिसाब से थोड़ी बहुत लैगिंग नहीं आती। पर तुम अगर अपने सेटिंग्स चेंज कर दोगे बी जी एम आई की या पबजी वगैरह की जो तुम खेलते हो फ्री फायर की, तो तुम इसमें लैग देखने को मिल सकता है और हीटिंग इशू भी थोड़ा बहुत आ सकता है।
तो बने रहो वीडियो में, इससे भी अच्छे अच्छे स्मार्टफोन्स मैंने यहाँ रिकमेंड करने वाला हूँ जिनमें तुम्हें प्रॉब्लम्स नहीं देखने को मिलेंगी। नंबर फोर पर यहाँ पर हमने रखा है Realme Narzo sixty five G को। MediaTek Dimensity six zero two zero के साथ आने वाला स्मार्टफोन, एट जी बी की रैम है, सिक्स पॉइंट फोर थ्री इंचज़ की सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, तो डिस्प्ले के मामले में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना पड़ेगा तुम्हें। नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देता है, गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन है, सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल है, दो मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा है और फ्रंट में एक सोलह मेगापिक्सल का वाइड एंगल दे रखा है। कैमरा के मामले में भी ठीक है, प्रोसेसर के मामले में भी ठीक हो गया। अब जो बैटरी कैपेसिटी है वो भी काफ़ी तगड़ी दे रखी है, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है जो थर्टी थ्री वाट की सुपर बी ओ सी चार्जिंग के साथ आती है। बाकी तुम्हें इसके अंदर कोई आईपी की रेटिंग देखने को नहीं मिलने वाली है। वन ट्वेंटी एट जीबी की इंटरनल स्टोरेज एक टीबी तक एक्सपेंडेबल है। पूरा स्मार्टफोन चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे में तुम्हें इसमें देखने को मिल जाएगा। आठ जीबी और एक सौ अट्ठाईस जीबी वाला वेरिएंट इसका काफ़ी स्टाइलिश से डिज़ाइन देता है, बैटरी लाइफ काफ़ी सही है, पाँच हज़ार एम एच और प्राइस के हिसाब से काफ़ी अच्छा काम करती है और चार्जिंग स्पीड इसकी थोड़ी सी स्लो तुम्हें देखने को मिल सकती है और एमोलेड डिस्प्ले काफ़ी अच्छा काम करती है। इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से एमोलेड डिस्प्ले मिलना बहुत अच्छी बात है। अल्ट्रा वाइड अगर सेंसर देता तो स्मार्टफोन कैमरा के मामले में भी बेस्ट हो जाना था और लो लाइट फोटो फोटोग्राफी में भी इसकी परफॉर्मेंस जो है थोड़ी सी आपको खटक सकती है। बाकी ओवरऑल स्मार्टफोन अगर तुम लोग लेना चाहते हो कि तुम अच्छी खासी गेमिंग कर सको, एक मीडियम लेवल की या फिर की गेमिंग कर सको एक बजट के अंदर, और तुम्हें कोई रियलमी का स्मार्टफोन चाहिए जो स्टाइलिश भी दिखता हो, जिसकी कैमराज भी अच्छे हों और उसमें तुम गेमिंग भी कर सको, तो तुम Realme Narzo sixty five G के साथ जा सकते हो। डेफिनेटली अच्छी चॉइस रहेगी पंद्रह हज़ार के अंदर। नंबर थर्ड पे हमने रखा है एक ऐसी ब्रांड का स्मार्टफोन है जो स्पेशलाइज्ड है गेमिंग के लिए, I Q Z seven S five G smartphone. Qualcomm Snapdragon six ninety five काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है इस बजट के ऊपर। सिक्स जी बी की रैम है, सिक्स पॉइंट थ्री एट इंचज़ की एमोलेड डिस्प्ले, नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देती है। कैमरा के मामले में भी काफ़ी अच्छा ये स्मार्टफोन है, काफ़ी हद तक काफ़ी सही, मतलब ऐसे डिसेंट आउटपुट्स निकाल कर देता है आपको। सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का वाइड एंगल है, दो मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा है, फ्रंट में एक सोलह मेगापिक्सल का इन्होंने वाइड एंगल लेंस दे रखा है। फुल एच डी में तुम वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे, फोर के वगैरह का ऑप्शन यहाँ है नहीं। बैटरी के मामले में थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा क्योंकि चार हज़ार पाँच सौ एम एच की बैटरी इन्होंने यहाँ पर लगाई है, जिसे चार्ज करता है इसका फोर्टी फोर वाट का फ्लैश चार्जर। बाकी स्मार्टफोन में आईपी रेटिंग भी दी रखी है, डस्ट रेजिस्टेंस, वाटर रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा। एक टीबी तक स्टोरेज बढ़ा सकते हो, वन ट्वेंटी एट जीबी की इंटरनल स्टोरेज है। छः और एक सौ अट्ठाईस जीबी की वेरिएंट की प्राइसिंग तुम्हें इस वक्त तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे पे देखने को मिल जाएगी अमेजोन के ऊपर। ओवरऑल स्मार्टफोन काफ़ी अच्छा है, गेमिंग के मामले में काफ़ी अच्छी गेमिंग करके देता है, इसका लुक भी काफ़ी सही है। और सबसे बड़ी बात ये जो स्मार्टफोन है जब चलता है ना गेमिंग में तुम्हें कभी भी लैग फ्री मतलब फील ही नहीं होगा। हाँ, बैटरी का तुम्हें इसके अंदर ड्रॉप जल्दी देखने को मिल जाएगा क्योंकि बैटरी कैपेसिटी थोड़ी सी कम है इसकी, लेकिन जो चार्जिंग स्पीड है वो भी काफ़ी मस्त दे रखी है, मतलब डेढ़ से दो घंटे में पूरा स्मार्टफोन चार्ज हो जाता है जीरो से हंड्रेड तक। नंबर थर्ड पे जो, सॉरी नंबर सेकंड पे सेकंड पे जो स्मार्टफोन में रखा है वो है Tecno Pova five pro five G. ठीक है, टेक्नो की तरफ से आने वाला काफ़ी स्टाइलिश स्मार्टफोन है ये। MediaTek Dimensity six zero eight zero के साथ आता है, एट जी बी की रैम है, सिक्स पॉइंट सेवन एट इंचज़ की I P S L C D है जो वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट प्रोवाइड करती है। साथ साथ यहाँ पर एक खास बात और है कि यहाँ पर तुम्हें एक डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा जो पचास मेगापिक्सल का एक वाइड है, दूसरा जो है वो zero point zero eight megapixel का डेप्थ है, लेकिन टू के तक की वीडियो रिकॉर्डिंग आपको ऑफर करता है थर्टी एफ पी एस के ऊपर। फ्रंट में इन्होंने सोलह मेगापिक्सल का ऐसा कैमरा दे रखा है जो इतनी अच्छी डिटेल्स कैप्चर करता है तुम्हारे मुंह की कि तुम खुद को ही पहचान नहीं पाओगे फोटो में।
और सबसे बड़ी बात इसकी बैटरी भाई छः हज़ार एम एच की नहीं दे रखी है, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है जो सिक्सटी एट वाट की फ्लैश चार्जिंग देती है और एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज एक टी बी तक बढ़ाओ इसे। पंद्रह हज़ार का टोटल तुम्हें आठ और एक सौ अट्ठाईस जी वाला वेरिएंट अमेजोन पर देखने को मिल जाएगा। इसका जो प्रोसेसर है ये एक फाइव जी प्रोसेसर है, तो मतलब यहाँ पर ना काफ़ी अच्छी खासी गेमिंग तुम जो है कर सकते हो। एच डी प्लस में तुम गेमिंग कर पाओगे। इस फ़ोन जो है एक अच्छी खासी इन्हेंस सा डिज़ाइन देता है, परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है। डिस्प्ले वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ की, अब तक के सारे स्मार्टफोन्स में ये वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ नहीं देखने को मिला, इसी स्मार्टफोन में तुम्हें वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ देखने को मिला। ऊपर से यहीं पर तुम्हें जो है टू के तक की वीडियो रिकॉर्डिंग भी देखने को मिली और सिक्सटी एट वाट की एक फास्ट चार्जिंग, अब तक की सबसे फास्ट चार्जिंग अब तक के स्मार्टफोन्स की इसी के अंदर देखने को मिलेगी। अल्ट्रा वाइड कैमरा सेंसर यहाँ पर भी नहीं मिलेगा तुम्हें। और एक सबसे उसका अट्रैक्शन पॉइंट है वो इसका एक एल ई डी स्ट्रिप डिज़ाइन है जो इसके बैक में लगा हुआ है। इसके बीच में से लाइट जमती है भाई, चम चम चम, मतलब तुम इसे देख के इसके दीवाने हो जाओगे। नंबर वन पर हमारे रखा है क्लीन यूआई यूजर्स के लिए, जो एक क्लीन यूआई चाहते हैं और गेमिंग के मामले में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते, वो मोटोरोला की तरफ से मोटो जी फिफ्टी फोर के साथ भी जा सकते हैं। मीडियाटेक डायमेंसिटी सेवन जीरो टू जीरो के साथ आने वाला ये स्मार्टफोन आठ जी बी तक की रैम तुम्हें देगा, सिक्स पॉइंट फाइव इंचज़ की I P S L C D display देगा, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देगा। डिस्प्ले एल सी डी है और रिफ्रेश रेट लेकिन उन्होंने हाई कर रखा है, वन ट्वेंटी का दे रखा है, तो कसर निकाल दी है। और कैमरा के मामले में भी स्मार्टफोन जो है कहीं पीछे नहीं रहता। ये स्मार्टफोन क्या करता है, पचास मेगापिक्सल का वाइड एंगल है जहाँ पर तुम्हें एट एक्स का डिजिटल जूम और एक आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड दे रखा है और फ्रंट में एक सोलह मेगापिक्सल का वाइड एंगल इन्होंने लगाया हुआ है। देखो बैटरी जो है पाँच हज़ार एम एच की तो बिल्कुल नहीं दे रखी, छः हज़ार एम एच की इतनी बैटरी दे रखी है, डेढ़ दिन बड़े आराम से चल जाती है। तीस वॉट की टर्बो चार्जिंग है, गेमिंग में कोई इतना अच्छा खासा तुम्हें ड्रॉप नहीं देखने को मिलेगा। और यहाँ पर ना एक वन ट्वेंटी एट जी बी की इंटरनल स्टोरेज है जो एक टी बी तक बढ़ सकती है। फाइव जी सपोर्टेड स्मार्टफोन है, डरने की बात नहीं है। डस्ट रेजिस्टेंट वाटर रेजिस्टेंस तुम्हें देखने को मिलेगा। ए आई कैपेबिलिटीज़ दे रखी है कैमरा के अंदर और एक अच्छा खासा बैलेंस बनाता है ये अपने बैटरी के ऊपर और अपने परफॉर्मेंस के ऊपर। तुम्हें इसमें ज़्यादा ज़्यादा मतलब बैटरी रिलेटेड कोई इशू नहीं देखने को मिलने वाला। पंद्रह हज़ार का स्मार्टफोन तुम्हें अमेजोन पे देखने को मिल जाएगा, आठ एक सौ अट्ठाईस जी वाला। परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है, स्टीरियो स्पीकर्स दे रखे हैं तो गाने वगैरह लगा कर सुनो बुम बुम बुम। और बैटरी लाइफ काफ़ी अच्छी है, कैमराज काफ़ी सही काम करते हैं, डे लाइट में डेफिनेटली काफ़ी अच्छा काम करते हैं। चार्जिंग स्पीड थोड़ी सी इसकी स्लो है, मतलब थोड़ी सी और अच्छी होती तो मज़ा आ जाता। और एक ही सॉफ्टवेयर अपग्रेड ये लोग देंगे। मैं स्मार्टफोन को जब भी इंक्लूड करता हूँ मुझे बस यही बुरा लगता है कि इसमें एक सॉफ्टवेयर अपग्रेड मिलेगा। अगर ये स्मार्टफोन करंटली एंड्रॉइड थर्टीन पर है तो तुम इसमें सिर्फ एंड्रॉइड फोर्टीन तक शिफ्ट हो सकते हैं, उसके बाद इसमें तुम्हें कोई सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं देखने को मिलेगा। पहले तो ये एक अच्छा खासा मिड रेंज स्मार्टफोन था बीस हज़ार में, अब करंटली ये पंद्रह हज़ार में तुम्हें मिल रहा है। तो मेरे हिसाब से डेफिनेटली अच्छी चॉइस है गेमर्स के लिए जो पंद्रह हज़ार के अंदर अच्छा स्मार्टफोन ढूंढ रहे हैं। तो चलो खैर, यही पांच स्मार्टफोन मैं तुम्हें रिकमेंड करना चाहता था आज की वीडियो में। तो मिलता हूँ तुमसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार अगर नए हो तो, ठीक है। मिलूंगा तुमसे नेक्स्ट वीडियो में। तो मुझे कमेंट करके बताओ तुम्हें नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए, कोई टेक क्वेरी हो तो तुम मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। मैं मिलूंगा तुमसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम एंड जय हिंद।